डीजल पर्टोल की लगतार बढ़ती कीमतों और गलाकाट विजडी बिलों के खिलाफ कांग्रेस ने किया विरोज पदर्शन अध्यक्ष अमित सक्तेना के साथ आये किसान बोपाल से भाजपा जोईन कर लोटे पांडुना नगरपाली का अध्यक्ष अरुन पालीवाल जिला भाजपा कारेले में हुआ भव्य स्वागर लोकतंद्र सेनानी संग ने चीन सीमा पर शहीदों के नाम किया व्रक्षा रोपन दीविनम्रुश अध्यान जली और गार्जियन्स के साथ लाम बंद हुए युवा चातर संगतन भी इधार प्राइविट स्कूलों के संचालकों ने प्रशासन से मांगी सुरक्षा अब तक की तमाम खबरों के साथ मैं निहारी का विश्व कर्मा और अफखबरे विस्तार से शुरत करते हैं कोरोना अफडेट से जिले में आज दो और पॉजिटिव केस मिले हैं साबधानी वरते और अफखबरे पैट्रोल और डीजल के बढ़ते दामों से लोग परिशान हैं इस पर ब्रेक कब लगेगा यहां कहां नहीं जा सकता लेकिन इतियास मैं ऐसा पहला अफसर है जब डीजल का मूल पेट्रोल की मूल से लगभग बरावर हो गया है ऐसे में कम खर्च बाहान चलाने वाले चालक परिशान हो रहे हैं हमारी एक रुपोर्ट पेट्रोल की कीमते आस्मान चू रही है डीजल भी इस दोड में आगे निकल चुका है ऐसे में महंगाई में भी उच्छा लाना स्वाभाविक है और ऐसा देखा भी जा रहा है डीजल और पेट्रोल की बढ़ती कीमतों ने आम लोगों की जेब पर बुरा असर डाला है यह सरकार को जो मूली ब्रत्जी किये उसको वापेश लेना चीए और इसको नियंत्रक करना चीए पब्लिक वैसे ही त्रस्ट है उधर इस मामले में कांग्रेस लगतार सत्ता पक्ष यानी भाजपा पर हमलावर है कांग्रेस पिछले दो दिनों से आंदोलन कर रही है कांग्रेस नेताओं ने भाजपा नेताओं के प्रबंधन को लेकर कोसना भी शुरू कर दिया है ऐसे में राजनीती गर्माई हुई है इसके कारण बहुत ज्यादा असंतोस और बहुत ज्यादा महंगाई बढ़ गई है आज एक लोगों को मेंटर साइकल में पेट्रोल भराने में दिक्कत आ रही है किसानों को डीजल महंगा होने से अपनी जुदाई करने में दिक्कत आ रही है और पूरी अर्थ ब्यवस्ता इसका सर पड़ रहा है और बेसरमी के साथ इनके मंत्री कहते हैं कि ये तो हमने कोरोनों का टेस्स लगा दिया है जबकि कोरोनों का इससे क्या संबन्द है पैट्रोलियम क्या सिर्फ आम जनता या आम ब्यक्ति से ही पूरा पैसा बसू लेगी सरकार तो फिर बीसलाग करोड का जो टैकेज दे रहे थे उसका क्या हुआ जब 20 लाग करोड देना है और यहां वो देना नहीं है आज तक एक रुपे भी नहीं किसी के पास पहुचा उबर से आज यह टैक्स लगा के आज सतर पिस्ट इसमें चो टैक्स होता है यानिकि यह अधी असी रुपे लिटर का भाव है तो चपन रुपे उस पर टैक्स लि अज लूटा जा रहा है आम व्यक्तियों को और इसके खिलाप में आज हमने मार्च निकाला था लेकिन प्रसासन के दोरान मती नहीं दी गई लेकिन कोरोना को देखते हूं हम लोग लागडाउन का सम्मान करते हैं और हमने प्रोटोकाल का पालन करते हुए इंद्रा जी की आने वाले समय में कॉंग्रेस पार्टी जो है इन सरकार के खिलाप में उगरांदोलन करेगी और इनको जवर्दस जवाब दिया जाएगा और मेरा सभी जनता जनार्दान से सभी आम लोगों से युमाओं से अपील है कि जो गलत हो रहा है आपके सार्थ उसका आप विरोध इस पर लोगों की नजर है लोग इस मामले में सरकारों के रवईये पर टक्टकी लगाए बैठे हैं ऐसे में देखना होगा कि सरकार इस पर किस तरह और कब नकेल कसेगी गलोबल की रिपोर्ट भपाल से भारतिय जनता पार्टी ज्वाइन कर पांडूर्णा नगरपाली का अध्यक्ष अरुनपालीवाल चंदवाडा पहुचे तो जिला भाजपा कारेयले में उनका अभव्य स्वागत किया गया पांडूना नगरपाली का अध्यक्ष अरुन पालीवाल और सभापती सुरेश कोरडे ने बोपाल में पार्टी के वरिष्ट नेताओं और पदाधीकारियों की उपस्तिती में भाजपा की सदसिता ग्रहन की है चिन्वारा जिला भाजपा अध्यक्ष विवेक बंटी साहु ने यहां उनका हार्दिक स्वागत किया और शुब कामनाएं दी करता हूं के द्वारा स्वागत किया और साती साथ हमारे वहां के सवापती सुरेश कोड़े जी भारती जंता पार्टी में सामिल हुए मैं सम्मानी खोड़े जी का सम्मानी पालिवाल जी का बाचपा के परिवार में स्वागत करता हूं वंदन करता हूं आज हमारे बीच मे के मंदल देख्ष देवतकर जी सम्मानी कनिराम रगवंसी जी सम्मानी नानवाव सम्मानी विजय जांजरी जी के सामने आज इन्हों शिन्दवाडा में अपना गरण किया है मैं सभी को बदाई देता हूं शुपा आधरनिये नरेंद भाई मोदी जी के उनसे प्रेणा लेकर उनको आज मैं पूरे देश में एक मात्र देश में वरण मैं बोलता हूं कि पूरे विश्मे में एक मात्र उनके जैसा कोई दूसरा आनेता नहीं है तो ऐसा उनका देखते हुए और यहां हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री आधरनिये शिवराज जी उनको भी जो उनकी आज चल रहा है जो कारे और मुझे जो उमीदे थी वो उमीदों के ऊपर कि यहां पे हम लोगों को काम ठीचे डैम का लिए निर्मान क साथ हमने पांडूना को जिला बनाने के लिए कि क्नवारा जिल संभाग बने और पांडूना जिला बने क्योंकि उनके पूरी तरह से भारती जनता पार्टी के सेवा में रहूंगा। इदर शहर के नीजी स्कूल और बच्चों के माता पिता के साथ युवच हातर संगठन आमने सामने आ चुके हैं। कलेक्टेट पहुँचकर प्राइवेट स्कूल संचालकों ने प्रशासन को ग्यापन स्वपा और सुरक्षा व्यवस्था की मांग की है। प्राइवेट स्कूल वालों की शिकायत है कि बच्चों के जो पालक स्कूल आये थे उनमें से कई पालक थे ही नहीं और कई तो नेता टाइप के लोग थे। कि हम प्रोटेक्शन चाहते हैं आप लोगों भी पढ़ा हो देखा होगा कि कल फीस को लेके कुछ असंतुष पालक गण हम लोगों के स्कूल में आये और उसमें मेरे खाल से पालक तो कम थे उनके साथ कुछ असामाजिक तक्रों भी थे जो हम पहचानते हैं अपने पालक व पालक नहीं थे और चूकि मैं महीला हूं स्कूल चलाती हूं मेरे साथ मैसे साओ भी है वो भी महीला है इसकूल चलाती हैं तो हम लोगों ने सुरक्षा की दरश्टी से प्रोटेक्शन मांगा है हम लोग सुरक्षित नहीं हैं तो कि जिस तरह से कल वो भीड आई उनका ये नियम नहीं बनाएं उसके बाद भी यदि बाल को द्वारा इस टाइप का हमको अनर्गल बाते बोली जाएंगी और स्कूल में आके धंकाया जाएगा तो हम कैसे उनके बच्चों को पढ़ा सकते हैं कि बच्चों पर क्या प्रभाव पड़ेगा कि उनके शिक्षत को उनके कि आपको ट्यूशन फीस लेनी है एप्रिल से और हम लोग उसी की मांग कर रहे हैं हम लोग अलग से कोई चार्जिश, लाइबरेडी, स्पोर्ट्स, कुछ भी नहीं मांग रहे हैं तो पालक का कहिना है कि हम कुछ भी नहीं देंगे और उसमें बहुत सारे लोग जो मांग कर रहे हैं वो सरकारी कर्मचारी हैं उसमें जो दो लोग है वो तो टीचर हैं उनको सब को पेमेंट मिली है यदि आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप आईए अपनी बात रखिये उसका निराकरण हों करेंगे लेकिन ऐसे रोड पे चिलाने से नारे लगाने से ही समस्यर का समाधान नहीं होगा तो मैं बस यही चाहती हो प्रशाशन से कि आप हमारे प्रोटेक्शन के लिए हमारी सुरक्षा के लिए कुछ करें 25 जून वह दिन था जब Parents Association अपने अपने स्कूलों में फीस के संबंद में बात करने पहुचे थे और स्कूल प्रबंदन से सकरात्मक रवया नहीं मिलने पर गेट बंद होने की स्तिति के चलते अपनी मांगो और समस्याओं को लेकर ग्यापन वही गेट पर चस्पा किया था प्रबंदन से प्रबंदन से पेमेंट नहीं दी गई और यह भी कि सितंबर तक पेमेंट ना होगी यह भी टीचर्स को कह दिया गया है कांग्रेस सेवदल संगटक सुरेश कपाले ने सीम के नाम ग्यापन सौपकर फीस माफी की मांग की है पुराना वारत लाफडाउन की सिती में आदमी बिरोजगार हो गया है बस से बत्तर हलात हो गई है आदमी को अस्काने के लिए पैसा नहीं है ऐसी सिती में प्राइविट स्कूल के संचालक जहां बार बार वाटसाप फेस्डों का ट्वीटर के माध्यम से वालगातार मैसे किया कि आप तकाल एक नर्देश दारी करें और कोई प्राइविट स्कूल का प्रेवंदन या पेचार किसी भी पालग को पतारी तना करें कोई मैसेज ना करें और किसी तरह कम आदमी को पीस के नादर से दवाब ना बनाए इस बात को लिए कि हम लोगों के अपन सभार कले भारती विक्यारती परिक्रट के दवारा क्लेक्टर महदों ग्yaपन सवपगाया है जिसमें ग्यापन सवपगाया जुष में विक्यात है कि ग्यापन में कि स्कूल में लग रही फीजद इनका स्कूल वाले अपनी मनमानी से ले रहा है जबकी देखना होगा कि फीस का उट किस करवट बैठता है फिलाल तो गार्जियन्स का ही पलरा भारी दिखाई देता है ब्यूरो रिपोर्ट सिटी हलचल लोकतंत्र सेनानी संग छिद्वारा एकाई अध्यक्स रमेश पोफली एवं सदस्यों ने आज दशारा मैदान में ब्रक्षार उपन कर चीन सीमा में शहीद वीर्स सैनिकों को विनम्र शद्धा अंजली दी है लोकतंत्र सेनानी संग अमर रहे अमर रहे अमर रहे जिंदाबाद बंकी भाई हमारे कारेक्रम में भारती जंदाबादी का तुके निर्मार निर्वाचित आज लोकतंत्र सेनानी संग शन्वाळा के द्वारा रख्षारोपन का कारेक्रम इस्थानिय पोला ग्राउंड जशेरा मैदान में अभी संपण हुआ लोकतंत्र सेनानी संग शन्वार के समस्थ सदस्गंड और हमारे विचार परिवार के समस्थ बंदुगंड इस अवसर पर यहाँ अपस्तित हुए आज 45 वा वर्ष यहाँ पर हम लोक संपण कर रहे हैं इसको हम काला दिवस के रूप में मना रहे हैं आज के तबके और आज के परिस्तितियों में बहुत आंतर है आज देश में प्रजात्र है आज लोक स्वस्थ संपर प्रसंद है थोड़ा बैस्विक करोना वीमारी के करें थोड़ा हमारा देश परेशान है लेकिन इसमें से भी हम निश्ची तूप से रास्ता निकाल कर आगे बढ़ेंगे और अपने भारत को विश्वकुरू के इस्थान पर प्रतिस्था अपित करेंगे और चीन में जो 20 तेनिकों की शाहदत हुई थी उसको और जो हमारे बंदू इस अवसर पर बीच में और हमारे से कालकॉलित हो गयते उनको भी इस अवसर पर हमने शद्दान जली दी और उनके परिवारों के प्रतिस धाडस बनाने का और इश्वर से प्रातना की उनके दुख में हम सभी सहभागी हैं और उनकी शाहदत को हम वेर्थ नहीं जाने नेगे निश्वर से चीन से हम इसका माकूल जवाब देते हुए बदला लेंगे और चीन सामानों का हम अवश्चक रूप से बहिशकार करेंगे बहुजन समाज पार्टी जिला 21 दोारा च प्रती साहूजी महराज की जनती मनाई गई यहाँ कारिक्रम जोन प्रभारी ग्यानेश्वर गजविये के आतित्ति में हुआ सामाज के हर तपके के लोगों को उनका हिस्सा मिले जैसे एक बार उन्होंने एक उधारण भिया कि आरक्षण क्या है आरक्षण जैसे कि अगर यह बोई दो बोरा उसको नाप करके 500 है तो दो दो किलो बहुजन समाज पार्टी कारेले में आरक्षण के जनक शत्रपसी सहोजी महराज की ज़्म जैंती बनाए आज इस जैंती में पार्विजन समाज पार्टी के जीले के जुम्मे बार परादी कारी को दुलाए गया ताकि अभी वो सोशल डिस्टेंस और कारण हम जादा लोगों को नहीं बना पाए आज इस महापुरुष के जेश की बना रहे है कि महापुरुष पुलापूर के राजा थे पुर्मी समाज के राजा और इस संसार में भारत में बहुत सारे राजा हुई है और वो राजा जो होते है तो अपने खुद के लिए जीते इस महापुरुष साहोजी महराज ने अपने राज काज में जहां अचा शार्षन था, यस्टी ओबिसी धार्मीपल के समाज के लोगों को 1902 में 52 परशन आरक्षन, 50 परशन आरक्षन में समाज दिया था इसलिए भारत वर्शन में उन्हें आरक्षन के चनक कहा जाता है खबरों में फिलहाल वक्त एक छोटे से व्रेक का आप देखते रहें सिटी हलचल प्रेक के वाज स्वागत है आपका सिटी हलचल में इंटरनेशनल वेश शिफ एडरेसन द्वारा नगर निगम को यात्री सुरक्षा किट प्रदान की है दरसल एक जुलाई से सूत्र सेवाबसे प्रारंब होने जा रही है लेहाजा कोरुना संक्रवन से यात्रियों को सुरक्षा प्रदान करने के लिए संगर्थन अध्यक्ष नित्तिन खंडेलवाल ने ये किट उपलब्ध कर आई है सबसे पहले तो कलेक्टर साब का और नगरपाली का निगम के प्रमिस्टना धिमान सुर्थी का बहुत बहुत हम जन्यवाद करते हैं कि इस नगरपाली का निगम के द्वारा संचाली सिटी सूत्र सेवाबस का सुभारंब नए सिरे से एक ताई को करने जा रहा है इसी तान्तरम में वेस इंटर्नेल्सर वेस फेंडेशन ने आम जन्ता के लिए सूत्र सिटी बस सेवा एक ताई से जब चालू होंगी तो आम जन्ता के लिए एक ट्रेवल किट का निर्वाण करवाया है वो travel kit हर आम जनता जो सूत्र सेवा की सिती बस से यात्रा करेंगी उन सभी यात्री को एक एक travel kit इंट्रेलेंसर वेस्ट फेंडरेशन के द्वारा नगर निगम के करणचारी के द्वारा हर यात्री को वो travel kit गिप्ड की रूप में दी जाएगी कोरोना के बढ़ते मामलों के खिलाब रशासन पूरी तैयारी से जुटा हुआ है रेट जॉन और बाहर से आने वालों की सेंपलिंग सर्वेकार आदी की वारिक्या समझने के लिए तहसीलडार महे सगरवाल ने कारशाला में विंदुवार जानकारिया दिये मैं इसको कर्टिनू करते हुए इसी सिरे एक्टिक के बत्ला देदा हूँ पिट्रहिकला गाजुवारा जंदुवन्या में जो हमारा स्याटर हों कहले है उसको यहां प्रूथाइश ना कि आई-लाई और सारी वाले केसे से बहुत के इन पॉइंट है इन सेंटर्स में सम्मदिद पर्चायद के ऐसे जो आई-लाई और सारी पे जो केसे पाए जाएंगे वहां रहेंगे तुके खाने पीने रहने बसने की सारी बस्माय होंगी और सम्मदिद ग्राफपचायद के सचीव नाग पिश्याद के सचीव साई सचीव सेंबर सम्मस के दरस्ते में एक चीज जोब देखे गवा ने पोला पने पहुंचा दिया पीशेए आपको डेली आपके चैतर में एन फर्वे करना है यह जो लगता है कि गावाला को इस बख्तिमीजी कर रहा हो नहीं करवारा है पुरा समझाया है कि कैसे सरवे होना है, कहां कहां त्या क्या ध्यान रखना है और टेंप्लिंग की संग्या बढ़ानेक्ती है, उन्पे जोड़ दिया गया है, वोही चीजें को समझाया गया है। विध्याती मोर्चा चिंदवाडाई का एके पदाधिकारियों ने मुख्यमंत्री के नाम ग्यापन प्रशासन को सौपकर युवाओ की रोजगार संबंदी समस्याओं से अबगत कराती हुए अपनी मांगे रखी। प्रणा काल को देखते हुए लगातार प्रदेश में विरुजगारों की संख्या निरंतर और अधिक आंस हर इस सर्थ पर बढ़ते जा रही है, तो हम मौदेशन करेंगे कि सरकारी हर विभाग में अधिक सरी संख्या में नौकरी निकले और भारी प्रदेश से जो लोग प पूंता वर्जित के जाना चाहिए और तोटल मध्यप्रदेश में सिर्फ मौल लेवासी कोई नौकरी मिलना चाहिए और अगर ने नौकरी देना है तो दो परसेंट से ज्यादा उनको नहीं देना है, हम इसी निविदान से लेकर आज मौदेख के समख प्रस्तुत हुए, साही बाबा जनसेवा संस्थान द्वारा आज कोरोना वारियर्स को प्रतिक चिन प्रदान कर सम्मानित किया गया साही बाबा जनसेवा संस्थान साही मंदिर छोटी बजार द्वारा कोरोना महा मारी के संकट के दौरान जो जनसेवा का एक अमित उधारान दिया गया अपनी जान की परवा ना करते हुए जनसेवा की गई इसमें प्रशाचनिक अधिकारी पुलिस अधिकारी पत्रकार बंदू अस्पताल के डाक्टर्स नर्स और आम आदमी और जो संस्थान हैं जोनोंने खुल कर गरीपी सेवा और कोरोना से ग्रस्त लोगों को उससे निप अधित रूप से र्यक्ति आगे भी अच्छे काम करने के लिए उस्ताहित होता है इसलिए साहिवावा जनसेवा संस्थान और अमारी पूरी समीत्री इन सभी कोरोना वारियर्स का जिन्होंने कोरोना योद्धा के रूप में एक देश के अंदर काम किया वो देश सेवा से बढ़ी सेवा कुछ हो नहीं से जमुनिया गांगिवारा कन्या सिक्षा परिशर और पिंड्रई कला में सेंप्लिंग सेक्टर्स बनाए गए हैं ये सेक्टर्स किस तरह जरूरी है और किस तरह की साब्धानिया बढ़ती जा रही है पिंड्रई के परिशर परिशर और खासकर उन चेत्रों से जो रेड जोन है बड़े सहर है और रिस्की एरिया से उनको हम बुला करके उनके सेंप्लिंग करा रहे हैं और सेंप्लिंग करा अगच्चु के सेंप्ल किया व्यक्ति बाहर नहीं रह सकता इसलिए उसको रिजल्ट आना तक के लिए उनको इन चारो संखाओं में रख रहे हैं और जैसे उनकी रिजल्ट निगेटिव आती है तो फिर उनको हम कुरंटैन के निर्देश जे करके उनक और देख लेते हैं क्या है आज की हैडलाइन डीजल पर्टोल की लगतार बढ़ती कीमतों और गलाकाट विजडी बिलो के खिलाफ कांग्रेस ने किया विरोज पदर्शन अध्यक्ष अमित सकतेना के साथ आये किसान बोपाल से भाजपा जोईन कर लोटे पांडुना नगरपाली का अध्यक्ष अरुन पालीवाल जिला भाजपा कारेले में हुआ भव्य स्वागर लोगतंद्र सेनानी संग ने चीन सीमा पर शहीदों के नाम किया व्रक्षा रोपन दीविनम्रुश अध्यान जली और गार्जियन्स के साथ लाम बंद हुए युवा चातर संगठन भी इधार प्राइविट स्कूलों के संचालकों ने प्रशासन से मांगी सुरक्षा ये तो थी हमारी अब तक की तमाम खबरे कुछ और ने खबरों के साथ फिर होगी अब से मुलाकात तब तक हमें और हमारी टीम को दीजेए जासत नमस्कार